और ये बाकी जो उसके आसपास हैं सारे के सारे जिहादी हैं। ये पैदा ही हुए मरने के लिए, ये चाहते हैं कि पैदा होते ही मर जाएं, ऊपर जन्नत बेहतर हूरों के पास। ये माइंडसेट है। इसराइल तो ऐसा माइंडसेट नहीं है। इसराइल इसराइल ने अपने एक फौजी को छुड़ाने के लिए कितने पैलेस्टीनियन आतंकवादी छोड़े, आप सोच सकते हैं? एक चाहे वो लश्कर तैयबा के हों, चाहे वो जैश मोहम्मद के हो, चाहे वो हिजबुल मुजाहिदीन के हो, हमास के हो, हिजबुल्लाह के हो, कोई भी हो, they are terrorist. ये गरीबों के लिए है। ये जिहाद फिहाद, बम से उड़ना उड़ाना, ये सब गरीबों के लिए है। तुम जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आज मेरे पास आपके लिए कुछ ऐसी सिर्फ खबर नहीं है दोस्तों, ये थोड़ा बहुत इतिहास भी है और ये समझने वाली बात है कि हो क्या रहा है। बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा, एंड तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले सबसे पहले एक छोटी सी खबर, ये गाजा का जो ग्राउंड असॉल्ट की बात चल रही है ना, कि इजरायली फोर्सेस गाजा में घुस के वहां पे हमास को ढूंढेंगी और न्यूट्रलाइज करेंगी, मारेंगी। तो अमिखाई चिकली है, Amichai Chikli Israeli diaspora affairs minister, इसका ये बयान है। इसने ये लिखा है, पहले मैं आपको बता दूं इसने बोला क्या है। इसने बोला, my recommendation for Hamas militants, lay down your weapons, raise up your hands, come from tunnel and maybe there will be mercy. ये कह रहे हैं कि हमास मिलिटेंट्स को मैंने ये बोला है कि जो टनल सुरंगों में तुम छुपे वहां से आओ, हथियार डालो, हाथ ऊपर करो और शायद हम तुम पे रहम कर दें। मैं ये जो मंत्री जी हैं अमिखेल चिकली साहब, अमिखाई, मैं उनसे डिसएग्री करता हूं। पहली चीज तो ये मिलिटेंट्स नहीं है, टेररिस्ट है। ये हमारा नॉमेनक्लेचर ठीक होना चाहिए और मुझे नहीं लगता कि हमें उनको मिलिटेंट्स बोलना चाहिए। भारतीय मीडिया में भी बहुत लोग हैं जिनको प्रचंड खुजली है, प्रचंड खुजली, मिलिटेंट्स हैं। कश्मीर वालों को लश्कर तैयबा मिल, वो मिलिटेंट नहीं है, वो टेररिस्ट है। He is not a militant, he is a terrorist. आप जाइए इंटरनेट पे देखिए कि मिलिटेंट और टेररिस्ट के बीच में क्या फर्क है, ठीक है। They are not militants, they are terrorist. चाहे वो लश्कर तैयबा के हों, चाहे वो जैश मोहम्मद के हो, चाहे वो हिजबुल मुजाहिदीन के हो, हमास के हो, हिजबुल्लाह के हो, कोई भी हो, they are terrorist, they must be called terrorist. पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूं। दूसरी चीज, ये रहम की बात क्यों कर रहे हैं कि हाथ करके वो हथियार छोड़े ना छोड़े, हाथ ऊपर करे हाथ नीचे करे, दाएं बाएं करे, उससे क्या फर्क पड़ता है। हमास के हाथ यहूदियों के खून से रंगे हुए हैं। और देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं, काफी लोग ये कह रहे हैं ना कि इसराइल को बदला नहीं लेना चाहिए, प्रोफेशनल रखना चाहिए इसको। एक नहीं यार, मैं एक बात बताऊं दिल की दोस्तों आपसे, बदले का स्वाद ही कुछ और होता है। मुझे लगता है कि इसराइलियों को बदला लेना चाहिए और बदले की भावना से काम करना चाहिए, तभी काम पक्का होगा। अगर ज्यादा प्रोफेशनल प्रोफेशनल में लग गए ना कि नहीं फौज को ये नहीं करना चाहिए, professionally we should not do, ये this is nonsense, this is absolute nonsense. मुझे लगता है कि Israeli army should just go and wipe out Hamas, and they should do it with a sense of vengeance, a sense of revenge, ठीक है ना, तब जाके ये मामला खत्म होगा। वरना देखो मैं आपको बताता हूं इजरायलीज ने कितनी मदद करी कितनी मदद करी पैलेस्टीनियंस की, तुम आओ, लाखों लोगों को नौकरियां दी, दस गुना ज़्यादा पैसे पे, क्योंकि जाहिर सी बात है इनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी है इसराइल की, तो उनके लिए अस्पताल, स्कूल, सारे, मतलब आप ये लगा लो कि बॉस क्या क्या उन्होंने नहीं करा, क्या क्या फैसिलिटीज़ नहीं दी। और वो गाना है ना पुराना, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, वही हुआ है इसराइलियों के साथ। The Israelis have been betrayed by the very people that they trusted. This is the bottom line. They trusted the fact that these Palestinians who are coming, you know, क्योंकि वो इसराइल को देखेंगे, इसराइली लोगों से मिलेंगे, उनकी दोस्तियां होंगी, घुलेंगे मिलेंगे, तो they will also, वो दुश्मनी भूल जाएंगे। ये दुश्मनी भूलने वाले लोग नहीं है भाई। कोई भी हो पैलेस्टीनियन, वो हमास का हो, हमास का नहीं हो, जिहाद फी सबील अल्लाह उसके यहां पे लिखा हुआ है, वो जिहाद करने आ रहा है। उन्होंने दो साल रेकी करी, जो भी वापस जाता था इंफॉर्मेशन देखे कि जनाब ये देखा, ये देखा, ये देखा। वो हमास दो साल से तैयार करके तब तो जाके अटैक हुआ है, दो साल की पूरी तैयारी हुई है, समझ रहे हैं आप? तो <clears throat> भरोसा नहीं करना दोस्तों। मैंने आपको कल भी बताया था, आज की तारीख में जितने भी फिलिस्तीन वाले हैं इनको मुस्लिम देश क्यों नहीं ले रहे, क्यों नहीं कह रहे कि आ जाओ बीस हज़ार हम पाल लेंगे। कोई बड़ा देश हो वो कहेगा कि दो लाख हम पाल लेंगे, कोई बात नहीं तुम आ जाओ। कोई कहेगा ठीक है हम मध्यम दर्जे के हैं, हम लाख पाल लेंगे। कितने सारे मुस्लिम देश हैं, कोई अगर हज़ार हज़ार भी लेगा, कुछ फ्यू थाउजेंड लेगा, तो पूरे वहाँ पे आराम से बच सकते हैं जब तक इनकी प्रॉब्लम्स हो। नहीं ले रहे, इजिप्ट नहीं ले रहा, सीरिया नहीं ले रहा, जॉर्डन नहीं ले रहा। ये क्यों नहीं ले रहे इनको? क्योंकि इनको पता है जो इन्होंने किंग हुसैन जॉर्डन का था उसके साथ जो इन्होंने 1970 में करा था ब्लैक सितंबर में, फिर ये कूटे गए बाद में, जब जो इन्होंने गद्दारी उसके साथ करी थी, उनको पता है कि ये गद्दारी फिर से करेंगे जिस मुल्क में जाएंगे। इसलिए मुस्लिम मुल्क भी इनसे डरते हैं, क्योंकि इनके गद्दारी के किस्से बहुत पुराने। ठीक है, इनको सपोर्ट करते हैं, अस्सी भी मुसलमान थे तो अस्सी भी मुसलमान, वो मैटर है, लेकिन अपने घर में नहीं बुलाते इनको, दूर दूर, क्या दूर रहो, दूर रहो। कोई इनको घर में बुलाने को राजी आज की तारीख में नहीं है दोस्तों। दोस्तों दूसरी ये खबर है कि आईडीएफ ने ट्वीट करा है, इजराइल डिफेंस फोर्सेस ने, कि हमास ने तेल और मेडिकल सप्लाईज की चोरी कर दी। यूनाइटेड नेशंस का जो रेफ्यूजी वाला जो मामला है, महकमा है, उसके पास काफी कुछ तेल पड़ा था, काफी कुछ मेडिसिन पड़ी थी, और उसके पास डीसैलिनेशन यानी कि जो खारा पानी है समुद्र का दोस्तों, उसको वापस मीठा पानी बनाने के लिए जो पूरा प्रोसेस होता है, कुछ मटेरियल रिक्वायर्ड होता है, वो सारा का सारा हमास वालों ने चोरी कर लिया है। और ये प्रूव करता है कि भैया अगर आपने ये सब लिया है तो क्या आपने आम जो लोग हैं, आम जो लोग हैं पैलेस्टीन के, आपने उनकी मदद करी, गाजा वालों की मदद करी? आपने नहीं करी। You are not interested in helping them. आप खुद ही से इंटरेस्टेड हो कि भाई हमारा क्या भला हो सकता है, उन्होंने चोरी कर दी। तो आतंकवादी तो थे ही, अभी हमास वाले चोर भी निकले हैं दोस्तों। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये मैं देख रहा था आज।
What propelled Hamas to take around 200 hostages? लोग कहते हैं ना हमास ने हॉस्टेजेस क्यों लिए दोस्तों, इसके पीछे भी इतिहास है और मुझे लगता है कि आज के वीडियो का ना सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट यह है कि हमास ने ऐसा करा क्यों। <clears throat> इसके कई कारण हैं। इसका यह भी कारण है कि इसराइल से जब बातचीत होगी, क्योंकि लड़ाई जब खत्म होती है तो बातचीत होती है, फिर आप नेगोशिएट बेहतर कर पाते हैं कि हमारे पास इतने बंदे हैं, तुम्हारे पास कितने, चलो एक्सचेंज करते हैं। एक तो ये बात है। दूसरी चीज़ ये है कि आ, वो उनको वहां पे रखेंगे जहां पे उनको पता है इजरायली बम मारेंगे, तो वहां पे रखेंगे और इजरायलियों को बताएंगे हमें पता है तुम यहाँ पे बम मारने वाले हो, देखो यहाँ पे तुम्हारे पचास बंदे यहाँ पे हैं, तुम बम मारोगे ये भी मर जाएंगे, ये भी है। लेकिन इसका एक इतिहास है दोस्तों, बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा अजीब सा इतिहास है जो मैं चाहता हूं कि आप सुने जिसके बारे में। ये देखिए, 1948 से लेकर ये पूरा मामला इसराइल का शुरू हुआ सैंतालीस में, अड़तालीस में इसराइल बनता है। और एक 2011 में एक इजरायली फौजी था जिसका नाम था गिलाद शलित। ठीक है जी, गिलाद शलित क्या था, एक टैंक पे बैठा था, तो ये नीचे टनल से आए, इसके पीछे से आए और इस फौजी को पकड़ के ले गए। समझ रहे हैं आप मेरी बात? ये इजरायली फौजी अपने टैंक में था, ये लोग टनल से आए, सुरंग से आके इसको ले गए, इसको अपने साथ रखा चार पांच साल, जितने साल भी रखा। आपको पता है इजराइल ने अपने एक फौजी को छुड़ाने के लिए कितने पैलेस्टीनियन आतंकवादी छोड़े? आप सोच सकते हैं? एक हजार। यस, मैं सही कह रहा हूं। एक अपने फौजी को छुड़ाने के लिए एक हजार पैलेस्टीनियंस इजराइल ने छोड़ दिए। अब मैं दूसरी चीज पे आता हूं आपके पास। कॉर्पोरेट गिलाद शलित ये उन्नीस साल का था जब इसको हमास पकड़ के ले गया, और टोटल जो इसके लिए पैलेस्टीनियन कैदी छोड़े गए एक हजार सत्ताईस थे, बाय the way एक हजार सत्ताईस थे। उन्नीस सौ पचपन में चालीस सीरियन सोल्जर थे, सीरियन अटैक करा था ना जो, तो उसके पास उन्होंने सीरियन सोल्जर्स कैप्चर कर लिए थे। चालीस सीरिया के सोल्जर इजराइल के पास थे, तो इसने चालीस फौजी क्यों छोड़े? चार अपने फौजी लेने के लिए सीरिया से, और एक अपना मरा हुआ फौजी जिसने खुद को फांसी लगा ली थी, सीरिया की जो बंदी बना हुआ था उसने खुद को फांसी लगा के अपनी जान दे दी, उसकी डेड बॉडी लाने के लिए, क्योंकि इजरायलीज ये कहते हैं कि जिंदा है या मरा है, है हमारा बंदा, और उसकी डेड बॉडी कम से कम उसके परिवार तक तो पहुंचानी हमें चाहिए। ये प्रोफेशनल आर्मीज करती हैं दुनिया भर में। Indian Army का भी यही है कि never leave your dead in battle. एक Indian Army में हमें जो हम ऑफिसर्स हैं हमें सिखाया जाता है, जवानों को सिखाया जाता है, जेसीओ साहिबान को सिखाया जाता है कि never leave your dead in battle. अगर आपका साथी जख्मी है या आपके साथी की जान भी चली गई है, आप उसको वापस लेकर आओगे किसी तरीके से, ये आपका फर्ज बनता है। ठीक है जी। अब उन्नीस सौ तिरासी में 1983 इजराइल ने 4700 पैलेस्टीनियन और लेबनीज प्रिजनर्स को छोड़ा। ठीक है, 4700 को छोड़ दिया।
इंक्लूडिंग सम टेरर कॉन्विक्ट्स, इसमें कई टेररिस्ट भी थे, उनको भी छोड़ दिया, सिर्फ छह इजरायलियों को वापस लेने के लिए, जो पीएलओ ने, पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, हमास का चाचा, हमास का भतीजा, वही रिश्ता है इनका, उनसे सिर्फ अपने चार बंदे लेने के लिए इन्होंने, सॉरी माफ कीजिएगा, छह अपने बंदे लेने के लिए, छह इजरायली फौजी लेने के लिए दोस्तों, इन्होंने 4700 पैलेस्टीनियन और लेबनीज छोड़ दिए। समझ रहे हैं आप मेरी बात? दो और इजरायली सोल्जर थे जिनको 1985 में छोड़ा गया, जिसके एवज में इजराइल ने 1150 पैलेस्टीनियंस छोड़ दिए। 2004 और 2008 में भी प्रिजनर एक्सचेंजेस हुए। ये आपको क्या दिखाता है कि एक बंदे की जगह 1000 छोड़ दिए। इजराइल करता है ये। ये क्यों करता है इजराइल? कभी आपने सोचा है? क्योंकि इजराइल एक लोकतंत्र है और ये बाकी जो उसके आसपास हैं सारे के सारे जिहादी है। ये पैदा ही हुए मरने के लिए, ये चाहते हैं कि पैदा होते ही मर जाएं, ऊपर जन्नत बेहतर हूरों के पास। ये माइंडसेट है। इजराइल तो ऐसा माइंडसेट नहीं है इजराइल का, इजराइल तो डेमोक्रेसी है। तो इजराइल में एक नागरिक की भी जान की कीमत बहुत ज़्यादा है और सरकार को एक एक जान की कीमत का हिसाब देना पड़ता है। इजराइल का ये कल्चर है। हमास वाले तो कहते हैं हम तो पैदा होते ही, जब वहां पे लड़का पैदा होता है वो लोग कहते हैं, हमास वाले कहते हैं सुसाइड बॉम्बर पैदा हो गया, सुसाइड बॉम्बर, तो उनका मामला ही वैसा है। तो हमास वालों को कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितने लोग मरते हैं, क्योंकि उनकी जिम्मेदारी है नहीं ना किसी के लिए। हमास की जो लीडरशिप है दोस्तों, हमास के जो टॉप बॉसेज हैं वो गाजा में थोड़ा ना है। देखिए यही फ्रॉड है सबसे बड़ा। पाकिस्तान का देख लो, पाकिस्तान कितने जिहादी कश्मीर में भेजता है, भेजता है कि नहीं भेजता आपको पता है? वो सारे के सारे तो गरीब हैं। कभी आपने सुना है किसी पाकिस्तानी जर्नैल का बेटा पहुंच गया श्रीनगर में जिहाद लड़ने के लिए, या पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेट का बड़ा नौकरशाह कोई था उसका लड़का पहुंच गया, या पाकिस्तानी बहुत टॉप के बिजनेसमैन का कोई बेटा पहुंच गया? नहीं, ये गरीबों के लिए है। ये जिहाद फिहाद, बम से उड़ना उड़ाना, ये सब गरीबों के लिए है। तुम जन्नत जाओगे। पाकिस्तानी क्या कहता है? पाकिस्तानी कहता है कि हबीबी तुम जन्नत जाएगी, मैं लंदन जाएगी। यही तो चक्कर है। पाकिस्तानी जर्नैलों के बच्चे लंदन जाते हैं, ऑक्सफोर्ड जाते हैं, है ना। जो गरीब का बच्चा है वो कश्मीर जाता है लड़ने के लिए। तो मैंने आपको एग्जाम्पल कश्मीर का क्यों दिया? इसलिए दिया क्योंकि हमास का भी वैसा ही है। हमास की टॉप लीडरशिप जो है, टॉप के चार पांच लोग हैं वो है ही नहीं वहां पे। कोई कतर में बैठा है, कोई ईरान में बैठा है, कोई तुर्की में बैठा है, सब मजे मार रहे हैं वहां पे। करोड़ों अरबों पति हैं, ऐश कर रहे हैं, और वहां से मोबाइल फोन पे ये अपनी मूवमेंट चला रहे हैं वहां से बैठे हुए। ये लोग थोड़ा ना वहां पे मरने के लिए आएंगे, दे विल नॉट कम. तो दोस्तों ये स्टोरी है वहां की, तो मैंने बोला आपको बता दूं। इजराइल इसलिए बड़ा, जिसको कहते हैं ना कि इजराइल को बड़ा दर्द हो जाता है यार।
अगर इसराइल का एक फौजी चला, अब इसराइल का प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू कहाँ है? वो तो इसराइल के अंदर है। इसराइल का डिफेंस मिनिस्टर कहाँ है? इसराइल के अंदर। इसराइल का होम मिनिस्टर कहाँ है? इसराइल के अंदर। इसराइल का आर्मी चीफ कहाँ है? इसराइल के अंदर। हमास का ऐसा नहीं है, हमास के सारे लोग बाहर हैं, नीचे बस ठू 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 करने वाले मिडिल लेवल और लोअर लेवल वाले हैं, ऊपर से हुक्म करते हैं, ईरान से बैठ के हुक्म करते हैं और ये सब ड्रामा करते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात? अच्छा जी, एक और चीज है, ये हिल्स फुल्ड, हिलेल फुल्ड, ये एक ट्विटर पे है, ये मैंने इसका ट्वीट देखा, बड़ा प्यारा इसका ट्वीट है। ये कहता है कि भाई, और मैं आपको बता देता हूं, इसका ट्वीट आप देख सकते हैं यहाँ पे, you can see his tweet here. पर मैं आपको बताता हूं कि ये हिलेल फुल्ड कौन है। ये टेक कॉलमिस्ट है, ये टेक्नोलॉजी पे लिखता है और ये गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और ओरेकल के लिए काम कर चुका है। तो इसका मतलब पढ़ा लिखा बंदा है, is an educated fellow, right. इसने जो स्टोरी बताई है, इसने बताया है कि 12 सितंबर, आप जाके अपने इंटरनेट पे देखिए, 12 सितंबर 2005 को इजराइल ने बोला कि जो 38 साल से हम गजा पे बैठे थे, गजा पट्टी पे, हम यहां से जा रहे हैं। सुन लीजिए, ये डेट है 12 सितंबर की। 12 सितंबर 2005 को इजराइल ने यह बोला है कि जो गजा पट्टी पे हम लोग 38 साल से बैठे हुए हैं, हम इसको छोड़ के वापस जा रहे हैं, आपको आपका देश मुबारक हो। ये इजराइल ने क्यों करा? इजराइल ने दोस्तों ये काम इसलिए करा, इजराइल ने बोला कि अमन होगा, शांति होगी, जियोपॉलिटिकल मामला ठीक बैठेगा, पूरा इकोनॉमी अच्छी होगी, और क्यों हम लोग लड़ते रहें, शांति करते हैं, चलो हमने आपकी ज़मीन ली थी क्योंकि आपने हमारे ऊपर हमला करा था। These people attacked Israel, so Israel occupied that land. अड़तीस साल के बाद इजराइल ने बोला थैंक यू, जाओ। वहां पे जो लोग करीब 9000 इजरायली सेटलर थे दोस्तों, 9000 इजरायली, इजराइल के लिए 9000 बहुत होता है, ठीक है। Bharat में तो यहाँ पे सेक्टर 44 के अंदर ही 9000 से ज़्यादा होंगे I am sure, Noida के अंदर। लेकिन Bharat में आ, कोई फर्क नहीं पड़ता 9000 का, इसराइल में 9000 बहुत होते हैं क्योंकि छोटा मुल्क है, छोटी पॉपुलेशन है। अच्छा, 9000 लोगों को इसराइल ने बोला कि ठीक है कोई बात नहीं, हम आपको इधर घर देते हैं, उनको शिफ्ट करा, उनके लिए नए घर बनवाए, उनको इसराइल में रीसेटल करा, और फिलिस्तीनियों को बोला कि आपको गाजा पट्टी चाहिए थी, ये लो आपकी गाजा पट्टी, ये लो चाबी, थैंक यू. अपनी फौजें हटा दी इसराइल ने, सब कुछ हटा दिया दोस्तों, सब कुछ हटा दिया, ठीक है। अब जब सब कुछ हटा दिया, 25 सेटलमेंट्स उखाड़ दी अपनी खुद की। इसराइल को 2 अरब डॉलर खर्च हुए इसराइल के इसमें पूरे, ठीक है। और 2004 में after the government approved the disengagement plan, Sharon called it a step of great importance for Israel's future. तो 2004 में इसको इसकी पार्लियामेंट ने अप्रूव करा, 2005 में इन्होंने बोला कि 12 सितंबर को नक्की करो, आ जाओ वापस। तो इन्होंने फिलिस्तीनियों को बोला कि तुम्हारी जमीन है, तुम इसको संभालो भैया, हम लोग जा रहे हैं यहाँ पे, तुम्हें यही प्रॉब्लम थी ना कि हम लोग यहाँ पे, हमने तुम्हें वो जमीन दी, राइट। अब क्या हुआ कि 2005 में ये जब हो गया, बट एक और 2007 में कॉन्फ्लिक्ट हुई फतेह और हमास। फतेह एक और टेरर ग्रुप है और Hamas Hamas took control of coastal enclave. इन्होंने पैलेस्टीनियन लीडर के साथ भी झड़पें करी हमास ने। अब मैं आपको बताता हूं उसमें चक्कर क्या है। जितने भी लोग हैं हमारे, काफ़ी स्टूडेंट हैं बैंगलोर में कह रहे हैं हम, इनको पता ही नहीं है बच्चों को, ठीक है। ये जो सड़क पे आ रहे हैं इनको खुद बुद्धि से बैल हैं। ये लोग क्या करते हैं, किसी का सुना, किसी का इसका सुना, इसका सुना, इतिहास की कोई नॉलेज नहीं है, आके ये वोक टाइप की ना, हाउ टू फिट इन, मैं बता रहा हूँ इनमें बड़ा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है काफ़ी बच्चों में। इनमें है कि how to fit in, how do we fit in, यार हम लोग फिट इन कैसे करेंगे इसमें, ठीक है। वो फलाना लड़का भी ये कह रहा है, फलानी लड़की भी कह रही है, चलो मैं भी चल। इनका भीड़ जो होती है ना, भीड़ की जो भीड़ मानसिकता होती है, भीड़ की, वो भीड़ की भीड़ मानसिकता के साथ ही लोग चल रहे हैं। अब देखो, इसराइल ने अपना धर्म निभाया, इसराइल ने बोला तुम ले लो, पर क्या ये हमास को मंजूर था दोस्तों? नहीं मंजूर था। तो जब हमास कहता है from the river to the sea Palestine will be free, तो सी के पास कौन है भाई? Who is near the sea? Israel. यानी कि ये चाहते हैं इसराइल को साफ कर दें। इनका नारा है, इनका प्रॉपर, अगर आप इंटरनेट पे जाएंगे इनकी वेबसाइट पे, ये कहते हैं कि हम लोग नहीं अग्री करते इसराइल को। भाई एक बात बताओ, इसराइल लड़ क्यों रहा है इनके साथ? इसराइल जो बना था वहां पे यूएन मैंडेट से बना था, यूनाइटेड नेशंस ने बोला था कि ये जमीन इसराइल की होगी। अब एक बात बताओ यार, ये लोग मानने को तैयार नहीं कि इसराइल वहां पे रहे, कह रहे हैं इसराइल को हम खत्म कर देंगे। हमास की ये लड़ाई है। तो इसमें मैं इसराइल के साथ, काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज करा कि मेजर साहब ठीक है आप इसराइल के साथ हैं, हम भी इसराइल के साथ हैं, लेकिन आप इतने रोज़ इतने दम से क्यों इसराइल के सपोर्ट में बोल रहे हैं? मैं आपको बताता हूँ, हम दोनों देश रेडिकल इस्लामिक आतंकवाद से पीड़ित हैं, ठीक है, दोनों देश, इसराइल भी और India भी। आपको क्यों लगता है कि India में इतना सपोर्ट है इसराइल के लिए? क्यों? कितने इंडियंस गए होंगे इसराइल? बहुत कम, वेरी फ्यू, बहुत कम, ना के बराबर इसराइल गए होंगे। कितने इसराइली इंडियंस आए? बहुत कम। लेकिन हम, हमारी प्रॉब्लम एक है यार, हमारी प्रॉब्लम एक जैसी है, इसलिए इतना ज़्यादा इसराइल के लिए सपोर्ट है। और हम लोग एडमायर करते हैं इसराइल को, उसकी टेक्नोलॉजी के लिए, उसके दमखम के लिए। और इसराइल का हिट बैक करने का जो मामला है कि हिट बैक करेगा इसराइल, उसके लिए तो कहने की बात यह है, what I am trying to tell you is that ये जो पूरी चीज़ है ना कि इसराइल ने बोला कि छोड़ दो, चलो छोड़ दो, फिर हमास ने बोला कि नहीं हम आपको जिंदा नहीं रहने देंगे। दोस्तों पूरी कहानी यही है। हमास वाले आतंकवादी हैं, हिजबुल्लाह वाले आतंकवादी हैं, फतह वाले आतंकवादी, इनका काम ही ये है किसी तरीके से यहूदियों को मारो और वहां पे एक इस्लामिक साम्राज्य वहां पे गठित कर दो, कोई और धर्म वहां पे ना चले, बस ये लोग ये चाहते हैं। मैं पूरे पैलेस्टीनियंस को ब्लेम नहीं कर रहा इसमें, I am not blaming Palestinians, though Palestinians are also to blame for supporting Hamas. वो चुन के आए ना हमास, आपको पता है आतंकवादियों के इलेक्शन चल रहे हैं भैया वहां पे। तो ये स्टोरी आज की। तो दोस्तों अब हम आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स में। पहला दोस्तों सवाल ये है कि काव्यान शिंदे का है पहला सवाल। काव्यान जी ये कहते हैं कि हमने देखा है कि जो इमिग्रेंट हैं, जो बाहर से लोग आते हैं सेटल कर रहे हैं यूरोप में और यूएस में, ये हाईली रेडिकलाइज्ड, बहुत ज़्यादा रेडिकलाइज्ड हैं, जहाँ पे रेडिकलाइजेशन है, सीरिया, पैलेस्टीन, ये खुल के हमास को सपोर्ट कर रहे हैं। अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन है इसराइल जैसी होती है यूरोप और यूएस में, तो क्या इन हाईली रेडिकलाइज्ड इमिग्रेंट्स को वहां से डिपोर्ट कर सकते हैं? मुझे लगता है कि इमरजेंसी सिचुएशन का भाई साहब वहां पे वेट नहीं करना चाहिए। जो जो भी है, जो दिख गया आपको सीसीटीवी में कि ये प्रोटेस्ट में आया था, उसको पकड़ के डिपोर्ट करो। मैं बता रहा हूं, ये ओसामा बिन लादेन के बच्चे हैं, उसकी औलादें हैं, इनमें से कोई अमेरिका के बीच, और ये अच्छा हुआ, ये जो इसराइल के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहा है अच्छा हुआ, ये लोगों के सामने नजर में आ गए, वरना दिखते थोड़ा ना वो जो आ, और दोस्तों वो देखो स्टैनफोर्ड का प्रोफेसर, स्टैनफोर्ड का प्रोफेसर जो यहूदियों को ऐसा बोल रहा है कि तुम कोने में खड़े हो जाओ और तुम लोगों ने ये करा, हमास, इसके बारे में पता थोड़ा ना लगता। वो तो अच्छा हुआ लड़ाई हो गई, इससे कई दीमक जो हैं वो लकड़ी से निकले। पूरे यूरोप में जो हो रहा है, India वालों ने तो टाइट कर दिया इनको, और उत्तर प्रदेश में तो बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल कि ऐसी चूड़ियां कस रखी हैं कि बोल दे कोई मुँह से फिलिस्तीन तो thank you ही हो जाएगा उसका वहां पे। भानु तेज जी का दूसरा सवाल है, in the context of modern warfare what do you think is the significance of non kinetic? Bhanu ji ये पूछ रहे हैं कि मॉडर्न वॉरफेयर में, यानी कि जो मॉडर्न युद्ध होते हैं उसमें नॉन काइनेटिक, दोस्तों काइनेटिक वो होता है जिसमें कि लड़ाई झगड़ा गोला बारी ये सब बिल्कुल फिजिकल जिसमें होता है फाइट, उसको काइनेटिक बोलते हैं। नॉन काइनेटिक होता है कि जिसमें इसके अलावा जो लड़ाई होती है, जैसे कि सूचना युद्ध हो गया, जिसको हम इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी कहते हैं। तो कहते हैं कि इंफॉर्मेशन वॉरफेयर कितना इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूक्रेन ने पूरा का पूरा सूचना युद्ध का फायदा उठाया है, यूक्रेन ने पूरा फायदा उठाया है। आज की तारीख में जो यूक्रेन है उसका जो जेलेंस्की है वो सबसे बड़ा चोर है। सीआईए कहता है चोर है, सीआईए कहता है हमारे पैसे खा गया है, लेकिन पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड के सामने हीरो बन रखा है वो। क्यों? सूचना युद्ध। सूचना युद्ध कहते हैं हर जगह फौजी ड्रेस पहन के पहुंच जाता है, हर जगह पैसे मांगता है वो, फौजी ड्रेस पहन के लोग उसको पैसे देते हैं, वो अपना गेम खेल रहा है। ठीक है, अब यहां पे देख लीजिए, हमास ने कहते हैं गुड़िया जो होती है ना, गुड़िया जो प्लास्टिक की गुड़िया होती है, उसको लपेट के कि एक बच्चा शहीद हो गया, उन्होंने गुड़िया ऐसे करी है, वो भी सूचना युद्ध कर रहे हैं। तो भैया सूचना युद्ध तो दुनिया में चलता ही है, सभी लोग करते हैं सूचना युद्ध। Information warfare is the key today. It overall अगर हम उसको इन्फ्लुएंस ऑपरेशंस के एक अम्ब्रेला टर्म यूज करें तो बेहतर रहेगा। Information warfare is one aspect of influence operations. तो इस तरीके से हम देखें तो हमें समझ में आएगा कि मीडिया और सोशल मीडिया का वेपनाइजेशन कितना ज़्यादा हो गया है और कितना इंपॉर्टेंट है। मीरानी ये कहते हैं कि there has been sudden improvement of Pakistani rupee compared to dollar. कहना पाकिस्तानी रुपया जो है वो डॉलर के तहत सडनली इंप्रूव हो गया है, इन्होंने फ्यूल के प्राइसेस भी गिरा दिए हैं। क्या ये इसलिए हुआ है क्योंकि उनको फंडिंग मिली है Bharat के अंदर आतंकवादी गतिविधियां करने की? How can a currency so abruptly improve when all economic parameters are nose diving? Basically कुछ भी नहीं हुआ है, इनकी फौज ने थोड़ी सी स्मगलिंग वगलिंग रोक दी, थोड़ा सा एक दो चीज़ों पर पाबंदी लगा दी, होर्डिंग पे पाबंदी लगा दी, तो रुपए थोड़ा सा इनका ठीक हो गया। और इनका रुपए जो ठीक हुआ है वो ऐसा कुछ ड्रामेटिकली ठीक नहीं हुआ है, अभी भी I think 280 285 के आसपास है, राइट। पहले ज़्यादा बेड़ा गर्क हो गया था, अब कम बेड़ा गर्क है। तो कोई ये कहता है कि साहब Pakistani rupees performing very well, no it's not performing, it is performing horribly, but अब थोड़ा सा कम हॉरिबल है, पहले ज़्यादा हॉरिबल था, यही फर्क है।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आपको? अगर वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।